तो busy accounting software के अंदर सर्विस का सेल्स इनवॉइस हम कैसे क्रिएट करते हैं। सेल्स इनवॉइस क्रिएट करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि जो सर्विसेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं उनको हम एज अ आइटम कैसे शो करेंगे। अभी एग्जांपल के लिए जैसे हमारी एक शॉप है जिसमें हम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर सेल करते हैं, साथ ही सॉफ्टवेयर को हम रिन्यू करते हैं। तो इस केस के अंदर जो हमारा सॉफ्टवेयर रिन्यूअल वाला पार्ट है वो हमारा सर्विसेज के अंदर आ जाएगा। तो सॉफ्टवेयर रिन्यूअल को एज अ आइटम हम कैसे क्रिएट करेंगे, हम आएंगे एडमिनिस्ट्रेशन, मास्टर्स, आइटम और ऐड के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जो भी सर्विस हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसको हम यहाँ पर बता देंगे। अभी जैसे हम सॉफ्टवेयर रिन्यूअल की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं सॉफ्टवेयर रिन्यूअल ए एम सी। इसके बाद हम यूनिट पे आ जाएंगे। यहाँ पर जो हम अभी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं उसके हिसाब से यहाँ पर हम नंबर्स सेलेक्ट कर लेते हैं। यूनिट को आप अपनी सर्विस के हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद टैक्स कैटेगरी और सर्विस कोड हम यहाँ पर बता देंगे। टैक्स कैटेगरी के अंदर हम अठारह परसेंट सर्विस सेलेक्ट कर लेंगे। इसको हमने अठारह परसेंट ही क्यों सेलेक्ट किया, जी एस टी के हिसाब से हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं वो लगभग लगभग सारी ही अट्ठारह परसेंट के अंदर ही आती हैं। तो इसको आप चेक कर लेंगे और इसके बाद अपना सर्विस कोड हम यहाँ पर बता देंगे। इसके बाद स्पेसिफाई सेल्स अकाउंट हम यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे स्पेसिफाई हेयर एंड इसके बाद यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे सर्विस चार्जेस रिसिप्ट। जब भी इस आइटम को हम किसी भी ट्रांजैक्शन के अंदर यूज़ करेंगे तो यही अकाउंट हमारा अफेक्ट होगा। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है don't maintain stock balance, इस ऑप्शन को हम येस कर देंगे। इस ऑप्शन को हम येस क्यों कर रहे हैं, यहाँ पर ये जो हम आइटम क्रिएट कर रहे हैं ये हमारी सर्विस है और सर्विस का कोई स्टॉक मेंटेन नहीं होता है। आइटम को हम सेव कर लेंगे। अब ऐसे ही हम एक आइटम और क्रिएट कर लेते हैं। इस आइटम को हम नाम दे देते हैं रिपेयरिंग चार्जेस। अब जो हमारी यूनिट है उसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं not applicable. अब यहाँ पर हम डायरेक्ट बता रहे हैं कि जो भी हम आइटम क्रिएट कर रहे हैं उसका स्टॉक हमको मेंटेन नहीं करना है। Not applicable हम यहाँ पर तब सेलेक्ट कर सकते हैं जब हम किसी चीज़ की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हों और उस सर्विस के हमारे फिक्स्ड चार्जेस हों। Not applicable select करने का एक फ़ायदा और है, जब भी हम इस आइटम को किसी वाउचर के अंदर यूज़ करेंगे तब ये हमको डायरेक्ट प्राइस के ऊपर ले आएगा, हमें क्वांटिटी बताने की ज़रूरत नहीं होगी। इसके बाद टैक्स कैटेगरी और सर्विस कोड हम यहाँ पर बता देंगे।
इसके बाद यहाँ पर भी सर्विस चार्जेस रिसिप्ट हमारा सेलेक्ट रहेगा, इसको हम सेव कर लेंगे। तो आइटम हमारी क्रिएट हो चुकी है। अब हम जान लेते हैं कि सर्विस की सेल्स इनवॉइस हम कैसे क्रिएट करते हैं। सेल्स इनवॉइस क्रिएट करने के लिए हम आ जाएंगे ट्रांजैक्शन के अंदर, सेल्स एंड ऐड। यहाँ पर हम डेट बता देंगे, वाउचर नंबर, सेल टाइप क्या है और पार्टी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम आइटम के अंदर आ जाते हैं। तो पहले हम आइटम ले लेते हैं service charges A M C. Quantity के अंदर हम बता देंगे कि कितने सॉफ्टवेयर के लिए हमने ए एम सी प्रोवाइड करी, पर ए एम सी हमारी क्या रेट थी वो हमने यहाँ पर बता दी। जो भी इनका टोटल अमाउंट होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद हम बिल सन्ड्री के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर हम प्रेस करेंगे एफ फोर तो जी एस टी अमाउंट हमारा कैलकुलेट हो जाएगा। सेव बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, वाउचर हमारा सेव हो जाएगा। इनवॉइस का प्रीव्यू हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये हमारा इनवॉइस है, हमने ए एम सी प्रोवाइड करी, कितने सॉफ्टवेयर के लिए की और किस रेट पर की वो हमारा यहाँ पर आ गया है। जी एस टी का अमाउंट हमारा यहाँ पर आ रहा है। इसके बाद जो हमारा टोटल अमाउंट है वो हमारा यहाँ पर आ रहा है। तो ये हमारा हो गया है जो हमने सर्विस प्रोवाइड करी उसके लिए सेल्स इनवॉइस। ऐसे ही जो सेकंड आइटम हमने क्रिएट करी थी उसको कैसे हम यूज़ करेंगे, एक न्यू सेल्स इनवॉइस हम क्रिएट कर लेते हैं। डेट, बिल नंबर हम यहाँ पर बता देंगे, सेल टाइप सेलेक्ट करेंगे और जिस पार्टी को हमने सर्विस प्रोवाइड करी उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम आइटम में आ जाएंगे और अब यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं रिपेयरिंग चार्जेस। अब जैसे ही हम रिपेयरिंग चार्जेस सेलेक्ट करते हैं तो डायरेक्ट हम अमाउंट के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पर हमको क्वांटिटी, यूनिट और प्राइस बताने की हमको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर डायरेक्ट हम अमाउंट बताएंगे। बिल सेंडरी के अंदर आकर एफ फोर की प्रेस करेंगे, टैक्स की कैलकुलेशन हमारी हो जाएगी। वाउचर को हम सेव करेंगे, इसका भी प्रीव्यू हम देख लेते हैं। तो ये हमारा इनवॉइस क्रिएट होगा। ये हमने सर्विस प्रोवाइड करी, सर्विस के जो भी हमारे चार्जेस थे वो यहाँ पर आ रहे हैं, अमाउंट के ऊपर टैक्स और जो फाइनल अमाउंट है वो हमारा यहाँ पर आ रहा है। अब इसके बाद अगर हम इसका स्टॉक चेक करें तो यहाँ पर हम देख सकते हैं रिपेयरिंग चार्जेस और ए एम सी चार्जेस का स्टॉक मेंटेन नहीं हो रहा है। इसके बाद हम जी एस टी समरी चेक कर लेते हैं।
यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दो इनवॉइस हमने क्रिएट करी थी, दोनों इनवॉइस हमको यहाँ पर शो हो रही हैं। ऐसे ही इसको हम G S T R one के अंदर चेक करते हैं तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि दोनों इनवॉइसेस हमारी यहाँ पर शो हो रही हैं। तो ये हमने जाना कि कैसे हम सर्विस की सेल्स इनवॉइस क्रिएट करते हैं। इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं।